चलिए अब इन कोशिकाओं के कार्यात्मक भिन्नता को समझते हैं। जीवन के लिए आवश्यक जीवन प्रक्रियाएँ और सभी प्रकार की कृतियाँ जैसे पोषक तत्वों को प्राप्त करना, विकास, वातावरण के अनुसार प्रक्रिया देना, प्रजनन इत्यादि दृश्य केंद्र की कोशिकाओं द्वारा होते हैं। और इन कामों को करने में आदि केंद्र की कोशिकाएँ भी यद्यपि इनकी मदद ज़रूर करती हैं, लेकिन थोड़े अलग तरीके से। इस बात को समझने के लिए हम चार जनों के परिवार का एक उदाहरण लेते हैं। उनके माता-पिता और उनके दो बच्चे हैं, जो एक छोटे से घर में रहते हैं, जिसमें बस दो ही कमरे हैं। उतना ही बड़ा एक और परिवार है, जो बड़े मकान में रहता है, जिसमें पाँच कमरे हैं। परिवारों द्वारा अनेक प्रकार के व्यवहार होते हैं, जैसे खाना बनाना, भोजन करना, रिश्तेदारों से और दोस्तों की अगुवाई करना, उनके साथ वक्त बिताना, पढ़ना या वाचन करना, धोना, साफ सफाई करना, आराम करना, सोना इत्यादि। सामान्यतः खाने पकाने की कृति रसोई घर में होती है। हम भोजन भोजन कक्ष में करते हैं। पढ़ाई करने के लिए हमारा पढ़ाई का कमरा होता है या घर के ग्रंथालय में पढ़ते हैं। घर के बड़े कमरे में रिश्तेदारों और दोस्तों से मिलना और बातें करना होता है। शयन कक्ष में आराम करना और सोना होता है। धोने इत्यादि साफ सफाई के कामों के लिए गुसलखाना होता है। चलिए अब हम उन चार लोगों के परिवार के बारे में बात करते हैं। वे एक पाँच कमरे वाले बड़े मकान में रहते हैं। हम कल्पना कर सकते हैं कि उनके यहाँ हर एक काम के लिए एक एक कमरा होगा। एक कमरा भोजन कक्ष और रसोई घर के लिए, एक कमरा बड़ा कमरा होगा, कोई एक गुसलखाना होगा, अन्य कोई कमरा पढ़ाई का कमरा होगा और अंत में एक कमरा शयन कक्ष होगा। प्रत्येक कार्य हेतु अलग-अलग कमरे निश्चित कर दिए गए हैं, जिससे कार्य में व्यत्यय या रुकावट नहीं आती है। जैसे अगर घर में एक बच्चा बीमार है, एक बच्चे की परीक्षा शुरू है और माता-पिता से मिलने कोई मेहमान घर पर आते हैं, ऐसी परिस्थिति में हम कल्पना कर सकते हैं कि बीमार बच्चा शयन कक्ष में आराम कर सकता है, जिसकी परीक्षाएँ हैं वो पढ़ाई के कमरे में जाकर पढ़ाई कर सकता है। इसके साथ-साथ माताजी मेहमानों के लिए चाय, नाश्ता इत्यादि रसोई घर में बना सकती है और पिताजी मेहमानों के साथ बड़े कमरे में बैठकर बातें कर सकते हैं। इस प्रकार हर काम का अलग-अलग कमरों में पृथक्करण हो गया है, जिसकी वजह से सारे काम बिना किसी रुकावट के कुशलतापूर्वक दिखाई देते हैं। चलिए अब हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि यही घटना यदि छोटे घर में रहने वाले परिवार के साथ होती है तब किस प्रकार से होती है।
उन्हें अपने सारे व्यवहार जैसे खाना बनाना, भोजन करना, पढ़ाई, आराम करना, इन सभी बातों को उन्हें जो जगह दी है उसमें ही करना है। अर्थात उन दो कमरों में करना ही जरूरी होता है। जब सारी गतिविधियां एक साथ चल रही हैं तो ये तो स्वाभाविक ही है कि दिए हुए स्थान पर एक या एक से अधिक कार्य हो रहे होंगे, शायद जिसमें एक कार्य दूसरे कार्य के लिए रुकावट या फिर अड़चने पैदा करने वाला भी हो सकता है। उदाहरण के लिए बच्चा जहां घर पर परीक्षा के लिए पढ़ाई कर रहा है, वही यदि उसके माता-पिता मेहमानों के साथ खान-पान और बातें कर रहे हों तो हो सकता है कि बच्चे को एकाग्रता से पढ़ाई करने में दिक्कत हो रही हो। शायद ऐसा भी हो सकता है कि पढ़ने वाला बच्चा दूसरे कमरे में पढ़ाई कर रहा हो, तब बीमार बच्चे के लिए मेहमानों की खातिरदारी करने वाले अपने माता-पिता के कारण परेशानी हो सकती है। तब शायद यही सबसे बेहतर उपाय होगा कि माता-पिता एक कमरे में मेहमानों के साथ चाय पान और बातें करें और दूसरे कमरे में बीमार बच्चा आराम करे और पढ़ने वाला बच्चा पढ़े। लेकिन इस परिस्थिति में भी पढ़ने वाले बच्चे से बीमार बच्चे को तकलीफ हो सकती है, क्योंकि वो पढ़ते समय शायद लाइट लगाकर पढ़े, जिससे बीमार बच्चे को तकलीफ हो। और यदि बीमार बच्चे के आराम के लिए लाइटें कम की या बंद की, तब पढ़ाई करने वाले बच्चे को इससे तकलीफ होगी। शायद पढ़ते समय वो झपकियां खाना शुरू कर दें। अतः हम कह सकते हैं कि जब कार्य छोटे घर में किए जाते हैं तब एक काम का दूसरे काम में दखल देने की संभावना बढ़ जाती है और जगह के मामले में वे स्वतंत्रता से कोई काम नहीं कर पाते हैं। इससे हर काम की कुशलता कम हो जाती है। दृश्य केंद्र की और आदि केंद्र की कोशिकाओं के कार्य में अभी बताए घटना की तरह अंतर होता है। दृश्य केंद्र की कोशिका आकार में बड़ी होती है और उसमें बहुत सारे कोशिका अंगक होते हैं जो विशिष्ट प्रकार के कोशिकागत कार्य करते रहते हैं। कार्य का वितरण होता है, जिसका अर्थ है कि वही कोशिका अंगक उसी विशिष्ट काम को करेगा जो उसे दिया गया है या जिसके लिए उसकी नियुक्ति की गई है। इससे कोशिका कार्य अधिक क्षमता और कुशलता से पूर्ण होते हैं। आदि केंद्र की कोशिका भी जीवन के लिए आवश्यक सारे कार्य करती है, पर उसमें किसी विविध प्रकार के कोशिकागत कार्यों के लिए कोई विशिष्ट कोशिका अंगक की नियुक्ति नहीं होती है। सारे कार्य या तो कोशिका द्रव या कभी-कभी कोशिका पटल की सहायता से किए जाते हैं। इसी कारण कोशिकाओं की विशेषता होने की संभावना नहीं होती है। इसी कारण की वजह से जैसे-जैसे बहुकोशिकीय प्राणियों की व्युत्पत्ति आरंभ हुई, वे दृश्य केंद्र की कोशिकाओं द्वारा निर्माण होने लगे। सारांश।
चलिए इस सत्र में हमने क्या सीखा उसे एक बार दोहरा लेते हैं। हमने दृश्य केंद्र की और आदि केंद्र की कोशिकाओं के मूलभूत कार्यात्मक अंतर को जाना। यदि आपको इन संकल्पनाओं को समझने में कोई दिक्कत हो तो आप इस सत्र को फिर एक बार सुने और उसका अध्ययन करें। चलिए अब इन प्रश्नों के उत्तर देने की कोशिश करें। प्राणी कोशिकाओं के उन कोशिका अंगकों की सूची बनाएँ जो दोहरे पटल से बद्ध होते हैं। इनके कार्य लिखें। ए रिजोबियम, बी गोल्गी संकुल, सी तंतुकणिका, डी कोशिका द्रव, ई केंद्रक। अगले सत्र में हम सूक्ष्म जीवों के बारे में अध्ययन करने वाले हैं।